नमस्कार, आज की जो कविता है वह है कन्यादान। इसमें कवि क्या कहता है कि जो यहाँ पर माँ और बेटी की बात चल रही है, कवि के द्वारा माँ और बेटी की बात कर की जा रही है। माँ ने अपना जीवन काफ़ी दुखों में बिताया है और उसने इतने दुख सहे हैं और वह चाहती है कि जब उसकी बेटी का विवाह हो, हो तो उसे वो सारे दुख सहन ना करने पड़े। उसकी बेटी ही उसकी अंतिम संपत्ति है, उसकी अंतिम पूंजी है, उसकी आखिरी संपत्ति है उसकी बेटी। और जितने भी सुख दुख वह अपनी बेटी के साथ बांटती थी, जो भी उसके सुख और दुख थे सभी अपनी बेटी के साथ बांटती थी। चाहे वह बेटी का विवाह कर रही थी, लेकिन बेटी जो है बहुत छोटी है और अभी उसने दुनिया नहीं देखी है, दुनियादारी के बारे में उसे ज्ञान नहीं है, और क्योंकि वह बहुत भोली है और सीधी साधी सी है। वह दुख की उपस्थिति तो महसूस कर सकती है कि जीवन में दुख आए हैं, लेकिन उन दुखों को समझना कि दुख क्या होता है और उसे पढ़ना उसे नहीं आता है। ऐसा लगता है कि वह धुंधले प्रकाश में जीवन की कविता को पढ़ रही है। कैसे प्रकाश में? धुंधले, जहाँ पर कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है। ऐसा कवि क्यों कहता है? इसलिए कहता है कि हमारे जीवन में अनेक दुख और तकलीफ़ आती हैं और वह उन्हें पढ़ने में सक्षम नहीं है, उनके बारे में जान नहीं सकती है। क्यों नहीं जान सकती है? क्योंकि धुंधले प्रकाश की पाठिका की तरह वह है। ऐसा लग रहा है जैसे वह बहुत धीमे धीमे रोशनी में कुछ पढ़ना चाह रही हो। ऐसा इसलिए कहा गया है कि उसने केवल दुख महसूस नहीं किए हैं, मतलब उसको पता तो है कि दुख हैं, लेकिन उन्हें समझना उसे नहीं आता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि वह दुनियादारी को अभी समझ नहीं पाई है, ऊंच नीच को भली भांति समझ नहीं पाई है। वह इतनी चालाक नहीं हुई है कि दुनिया में जो भेदभाव हैं उन्हें समझकर अपना निर्णय ले सके। यहाँ पर ये कविता जो है माँ और बेटी के बारे में है, उनके संबंधों के बारे में है। यहाँ पर माँ की जो चिंता है कन्यादान के समय वह स्पष्ट दिखाई दे रही है। फिर वह कहती है, अपनी बेटी को शिक्षा देते हुए वह कहती है कि पानी में झांक कर केवल अपने चेहरे की सुंदरता को मत देखना, केवल सुंदरता को ही मत निहारना, केवल बनाव श्रृंगार पर ही ध्यान मत देना, बल्कि जो तुम्हें परछाई दिखाई दे रही है पानी में उसके बारे में जान लेना, यानी खुद के बारे में तुम जरूर जान लेना। जो पानी परछाई दिखाता है और सुंदरता के प्रति तुम्हें आकर्षित कराता है, यानी कि जो जो चीज़ें तुम्हें संसार में आकर्षित करेंगी, तुम्हें लुभाएंगी, वह तुम्हारी मृत्यु का कारण भी बन सकती हैं। इन शब्दों में माँ का समाज में जो महिलाओं का स्थान है, महिलाओं के प्रति जो भेदभाव हैं, ऊंच नीच हैं, उनके प्रति यहाँ पर चिंता आप स्पष्ट रूप से देख सकते हो। माँ यहाँ पर काफ़ी चिंतित है बेटी के प्रति। फिर वह शिक्षा देती है कि रोटी जो सेके, आग जो है केवल किस लिए है? रोटियां सेकने के लिए है, ना कि जलने के लिए है। और जलने और जलकर मर जाने के लिए नहीं होती है। यानी कि आग का हमें सदुपयोग करना चाहिए। किसी भी वस्तु के दो उपयोग हो सकते हैं, उसका अच्छा उपयोग और उसका बुरा उपयोग। यहाँ पर पानी और आग का माने उदाहरण लिया है और यह बताया है कि पानी परछाई देखने के लिए भी है और आग रोटियां सेकने के लिए है, ना कि जलकर मर जाने के लिए। नारी जीवन को भ्रम में डालने के लिए, उसे बहलाने के लिए उसे तरह तरह के वस्त्र और गहने प्रदान किए जाते हैं। तो माँ यहाँ पर क्या कहती है, ये तो शब्द शाब्दिक धोखे हैं, यानी कि तुम्हें धोखे में रखने के लिए प्रयोग किया गया है, जीवन में बांधने के लिए तुम्हें वस्त्र और गहने दिए जाएंगे। तभी फिर यह कहती है कि तुम लड़की तो बने रहना, यानी तुम लड़की हो तो लड़की बनी रहना, लेकिन लड़की की तरह कभी भी दिखाई मत देना, सजग रहना और सचेत भी रहना। सजग और सचेत रहने का तात्पर्य क्या है? तुम्हारे आसपास जो तुम्हें बहला फुसला कर घटनाएं हो सकती हैं उनके प्रति तुम सावधान रहना। समाज में जो परिवर्तन आ रहे हैं उन्हें समझकर अपने निर्णय लेना, अपने डिसीजन जो है वह समझकर करना। क्यों ऐसा वह कह रही है? ऐसा इसलिए कह रही है कि माँ को लगता है कि संसार निर्मम है, संसार निर्मम है, उसमें कोई दया भाव नहीं है, इसलिए वह अपनी बेटी को कहती है कि भली भांति समझकर ही अपने जीवन के निर्णय लेना। उसके बाद अपनी बेटी को कहती है कि तुम जो स्त्री जागरूकता है उसके प्रति सचेत रहना और कभी भी अपने आप के प्रति अत्याचार मत करना। तुम घर गृहस्थी के सब काम करना, लेकिन अपने आप को कष्ट दे करके, परेशान होकर के मत देना। यानी कि आग को क्या कहती है, रोटियां सेकने के लिए उसका प्रयोग करना, ना कि जल जाने के लिए। अंतिम पूंजी की यह बात करें तो वह कहती है कि तुम ही मेरी अंतिम पूंजी हो, क्योंकि हर समय वह बेटी जो है माँ के साथ रहती है और अब माँ को लग रहा है कि उसके संपूर्ण जीवन का धन उससे अलग हो रहा है। वह कहती है कि वातावरण की सुंदरता पर मत रीझ जाना, लेकिन खुद के प्रति भी सचेत रहना। तो इस तरह से इस कविता में संपूर्ण कविता की आज हमने संक्षिप्त व्याख्या यहाँ पर की है। Thank you for watching.